नमस्कार जी।
सत साहेब सर।
क्या नाम है बहन जी आपका?
Nitu Aggarwal,
बहन जी आप कहाँ से आए हैं?
ग्वालियर,
बहन जी संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा आपने कब ली?
आठ अगस्त 2015 को।
बहन जी संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना भी करते थे?
सर मैं ब्रह्मा विष्णु महेश और लक्ष्मी जी, दुर्गा जी सबकी पूजा करती थी।
तो फिर संत रामपाल जी महाराज की शरण में आप कैसे आए?
सर मेरे पति ने पहले वहाँ से नामदान लिया था, उसके बाद मुझे यहाँ पे मैंने ज्ञान गंगा पढ़ी और फिर मैं रामपाल जी महाराज की शरण में आई।
तो क्या संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको कोई लाभ प्राप्त हुए?
सर पहले मेरे पति मुझको बहुत मारते थे और मैं उनके नाम से थरथराती थी, कपकपाती थी और मेरे बच्चे भी उनके नाम से लेके सो जाते थे, मतलब रात को उनके आने से पहले ही सो जाते थे। वो नहीं चाहते थे पापा जी हमारे घर पे आएँ और हमेशा लड़ाई दंगा चलता रहता था। उनको ये लगता था पापा घर पे आएंगे तो मम्मी को मारेंगे, कोई ना कोई बात पे हमारे घर में कलेश रहता ही था। और जब से मालिक से गुरुजी से नामदान लिया है तब से हमारा कलेश दूर हो गया है। और मेरी बेटी है अठारह साल की, उसके कान में सर जी दो महीने पहले कुछ कान में है ना उसकी गांठ पड़ गई थी, तो वो बोलती है मम्मी मेरे कान में गांठ पड़ गई है, मैं उसको आप मुझे डॉक्टर को दिखा लो। मैंने कहा मैं डॉक्टर को तो नहीं दिखाऊंगी बेटा, आप ऐसा करो कि गुरु रामपाल जी महाराज की दंडवत प्रणाम कर लो तो आपकी गठान सही हो जाएगी, मालिक चाहेंगे तो। तो उसने ऐसा ही करा, तो कुछ दिनों बाद देखा सर तो उसकी कान में गठान नहीं थी। संत रामपाल जी महाराज की कृपा से उसको निजात मिल गई, अब उसे कोई दर्द वगैरह भी नहीं है, पहले उसे दर्द भी होता था। मेरे पति जी पहले शंकर जी की पूजा करते थे, तो शंकर जी की पूजा करते थे तो वो हर शिवरात्रि पे दूध चढ़ाते थे, दूध का भांग भांग बनाते थे और सबको पिलाते थे। और भांग चढ़ाने के बाद सर वो सबको नशा भी करते, हर चीज़ का नशा करते थे, जैसे अफीम, गांजा, जितने भी प्रकार के नशे होते हैं वो सब करते थे। उसको करने के बाद सर वो घर पे जब आते थे तो हमारे को बहुत मारते थे, बहुत कलेश करते थे। बच्चे भी उनके नाम से डरते थे कि पापा जी घर पे ना आए तो अच्छा है, जिससे कि हमारे घर में कोई लड़ाई तो नहीं होगी, कोई दंगा तो नहीं होगा। बच्चे उनके आने से पहले ही चादर ओढ़ के सो जाते थे, क्योंकि उनको डर लगता था कि पापा आके घर में कलेश करेंगे, इस कलेश से अच्छा है कि हम ऐसे ही सो जाएं। खाना कभी खाते थे और कभी नहीं भी खाते थे। और छोटी छोटी सी बातों पे हमारे पति जी मुझे मारते थे उन और मैं उनके नाम से थरथराती थी, उनके नाम से डरती थी कि है ना मुझे ऐसे, मैं ये कहती थी भगवान मुझे ऐसे तो पति नहीं देता तो अच्छा था, मुझको तो मार दे तो अच्छा है, क्योंकि मुझे ऐसी ज़िंदगी जीने से क्या मतलब है जो मैं अपनी जिंद-, अपने हिसाब से अपनी ज़िंदगी नहीं जी पाती थी। जो भी कुछ करना उनके हिसाब से करना, कहीं आना जाना उनसे पूछ के जाना और वो मना कर देना, और यदि कुछ कहूँ तो फिर वो मारा पीटी इतना मारते थे वो मुझे कि मैं बेहोश तक हो जाती थी। लेकिन गुरु रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षिणा लेने के बाद मेरे पति का नशा, लड़ाई झगड़ा, मारपीट सब बंद हो गई है और एक वो सामान्य जीवन, अच्छा जीवन व्यतीत कर रहे हैं और हम सब भी गुरु रामपाल जी महाराज जी की दया से अच्छा जीवन जी रहे हैं। अब हमारे घर में कोई लड़ाई दंगा नहीं है। और मेरे पति को पैर में एक्जिमा थी, जिसकी वजह से उन्होंने कई डॉक्टर चेंज किए थे, डॉक्टर खोजेमा सेफी जो कंपू पे है, उन्हों-, उनकी उन्होंने दवाई ली थी डेढ़ दो साल, उससे उनको कोई फ़ायदा नहीं पड़ता था। जब तक दवाई लेते थे तब तक उनको फ़ायदा था, उसके बाद उन्हें कोई फ़ायदा नहीं था। जब रामपाल जी महाराज जी से उन्होंने नाम दीक्षिणा ली, उन्होंने नाम दीक्षिणा लेके आए, तब से उनके पैर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक दिन हमारी बच्ची ने कहा कि पापा जी आप दवाई लगा लो। पापा जी ने जब देखा तो वहाँ पे तो कुछ भी नहीं था, जहाँ पे 24 घंटे पानी रिश्ता रहता था, अब वहाँ कुछ भी नहीं है। अब वो बिल्कुल स-, अच्छी तरह है, अब कोई भी दवाई लेने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ रही है। ये सब गुरु रामपाल जी महाराज जी की दया से हो रहा है। एक लाभ और हुआ कि मेरे पापा जी हैं, पहले वो तम्बाकू खाते थे, जीने की राह उन्होंने पुस्तक पढ़ी गुरु जी रामपाल जी महाराज जी की दया से, जीने की राह ज्ञान गंगा, तब से उन्होंने तम्बाकू खाना छोड़ दी। संत रामपाल जी महाराज जी की दया से हुआ है सब कुछ।
बहन जी, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ प्राप्त हुए, तो जो भगत समाज आज आपको देख रहा है और जो लोग दुखी हैं उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगी? क्या वो भी संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद ठीक हो सकते हैं?
सर मैं संदेश क्या दे सकती हूँ, मैं तो बस आ, प्रार्थना कर सकती हूँ भगत समाज से कि वो मालिक गुरु रामपाल जी महाराज जी की शरण में आए और उनसे नाम दक्षिणा ले।
बहन जी, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे ले सकते हैं?
संत गुरु रामपाल जी महाराज जी से नाम दक्षिणा के लिए काफ़ी चैनलों पर मालिक गुरु रामपाल जी महाराज जी का सत्संग आता है, जिसके नीचे एक लाइन पट्टी चलती है, उसमें मालिक के गुरु रामपाल जी महाराज जी के सारे नंबर दिए रहते हैं। आप उस नंबर पर फ़ोन लगा के आप संपर्क कर सकते हो और संत रामपाल जी महाराज जी से नामदान ले सकते हैं और अपना जीवन कल्याण करा सकते हैं।
धन्यवाद बहन जी।
सत साहेब।